अस्सलाम वालेकुम जी, welcome back to my channel again. Hope so आप लोग सब खैरियत से होंगे और बहुत ही मज़े में होंगे। आज के व्लॉग में मैं, मैं कर रही हूँ last minute shopping. Stay tuned रहें, इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। I am pretty sure कि आप इस shopping को बहुत ही ज़्यादा इंजॉय करने वाले हैं। सबसे पहले हम लोग गए मार्शल में, जो कि जिसकी ब्रांच थी मिसिसागा में। बहुत ही बड़ा स्टोर था लेकिन बहुत ही बेकार कलेक्शन थी। इस स्टोर से थक हार के और मायूस होकर मैं चली गई विनर के स्टोर में, जो कि बिल्कुल ही उसके बाजू में था। एंटर साथ होते ही मुझे बैग्स की नज़र आई कलेक्शन बहुत ही मज़े मज़े की। वैसे तो I am not a big fan of bags, लेकिन सारे बैग्स को अच्छी तरह ताड़ने के बाद यहाँ पे मैंने लिया माइकल कोर का बैग, जिसको मैं कैरी करूँगी आने वाले वीलॉग्स में। स्टे ट्यून रहिएगा। अच्छा, मैं आपको बताना तो भूल ही गई, ये सारी shopping pakistan janaye के लिए हो रही है। जिनको नहीं पता, I am based in Canada but originally I am from Pakistan. Michael Kors को काउंटर पे पे करने के लिए गई तो वहाँ पे देखती हूँ वॉचेज़ एंड ज्वेलरी की कलेक्शन, जिसको देख के मुंह में पानी आ गया। हर किस्म का ब्रांड था भाई वहाँ पे, Guess, Gucci, Versace, Michael Kors. दिल तो कर रहा था कि सबका सब उठा लूँ, लेकिन हस्बैंड का बैंक बैलेंस भी तो नहीं खाली करना था। हस्बैंड बैग की पेमेंट कर रहे थे और मैं वॉचेज़ को देख देख के खुश हो रही थी। फिर फाइनली Versace की दो घड़ियों के ऊपर मेरा दिल आ गया। यहाँ पे आप इस दोनों का क्लोजअप भी देख सकते हैं। यहाँ पे हस्बैंड को थोड़ा सा मस्का मारा और दोनों Versace की घड़ियाँ ले ली। एक वॉच ली मैंने अपने लिए और दूसरी वॉच ली मैंने as a gift. Comment section में मुझे ज़रूर बताएं कि कौन सी वॉच मैंने अपने लिए रखी होगी और कौन सी वॉच मैंने एज अ गिफ्ट रखी होगी। अच्छा, इन दोनों वॉचेज़ और बैग को लेने के बाद मैं इतना एक्साइटेड हो गई थी कि बाकी की चीज़ों को देखने की मैंने ज़रूरत ही महसूस नहीं की। इसके बाद मैं चली गई Sephora के स्टोर में, जो कि मेरा फेवरेट है। I think हर लड़की का फेवरेट स्टोर होगा ये। यहाँ पे मुझे परफ्यूम बाय करना था और यहाँ पे मुझे मेकअप तो बिल्कुल भी बाय नहीं करना था, because as a makeup artist मेरे तो घर में ही मेकअप की मिनी शॉप है। लेकिन मेकअप प्रोडक्ट्स की मैंने वीडियो ज़रूर बनाई और सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के लिए। फेंटी ब्यूटी के मुझे फाउंडेशन, प्रेस पाउडर, लिप ग्लॉस बहुत ज़्यादा पसंद है। शार्लेट टिलबरी की मुझे कोई ख़ास प्रोडक्ट पसंद नहीं है, मुझे लगता है इसकी मार्केट में सिर्फ हाइप ज़्यादा है और प्राइस ज़्यादा है। टू फेस बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का ब्रांड है। इसके फाउंडेशन, इसके कंसीलर, इसके मस्कारा, लिप प्लम्पर वाव हैं। अगर आपकी स्किन नॉर्मल टू ड्राई है तो इसके फाउंडेशन और इसके कंसीलर बिल्कुल ही आपके लिए बने हैं। बहुत ही ज़बरदस्त कवरेज होते हैं, बहुत बहुत ही ज़्यादा ड्यूई फिनिशिंग आती है। और इसके लिप प्लम्पर की तो क्या ही बात है। अगर आप बोटॉक्स या फिलर्स नहीं करवाना चाहते तो लिप प्लम्पर का यूज़ करें और आपको फुलर इफेक्ट आएगा। और अब बारी आती है नार्स की। हर मेकअप आर्टिस्ट को इस ब्रांड से बहुत ही ज़्यादा मोहब्बत है। इसके फाउंडेशन, कंसीलर और इसके लिक्विड ब्लश बहुत ही अमेजिंग किस्म के हैं। इसके फाउंडेशन लॉन्ग लास्टिंग है, नॉर्मल टू ऑयली स्किन के लिए हैं और इनकी कवरेज भी बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की मिलती है आपको। इनकी लिपस्टिक और पाउडर ब्लश मैंने कभी ट्राई नहीं की, लेकिन इनकी तारीफ़ें मैंने काफ़ी सुनी हैं। और अब आते हैं हम लोग अपने एनास्टेसिया ब्रांड के ऊपर। इसकी foundation, brow gel, lip colour, eye shadow palette बहुत ही अमेजिंग होते हैं। अकॉर्डिंग टू मी इसके आई शेडो पैलेट की प्राइस थोड़ी ओवर प्राइस है, आ, लेकिन इनकी पिगमेंटेशन काफ़ी ज़बरदस्त किस्म की होती है।
अच्छा जी, अब आ जाते हैं हुदा ब्यूटी पे, जो कि हर एशियन मेकअप आर्टिस्ट की जान है। इसके प्रोडक्ट्स बहुत ही क्रीमी और बहुत ही ज़बरदस्त किस्म के होते हैं। Eye shadow, foundation, concealer, setting powder, mascara सब के सब बहुत ही अमेजिंग है और हर स्किन टाइप के लिए आ, इनके प्रोडक्ट्स अवेलेबल हैं। ये वाहिद ब्रांड है जिसका स्टॉक अप मैं करके रखती हूँ। आजकल इनका कलर करेक्टर की हाइप बहुत ही ज़्यादा इन है, जिसको इंशाल्लाह मैं ज़रूर बाय करूँगी। सिर्फ मैं वेट कर रही हूँ कि मेरा बसंती का कलर करेक्टर जल्दी से जल्द फिनिश हो और उसके बाद में मैं यहाँ पे इसको हुदा ब्यूटी के कलर करेक्टर को बाय करूँगी। और यहाँ पे ज़रा चेक करें इनके आई शेडो की पिगमेंटेशन इतनी ज़्यादा क्रीमी इनके आई शेडो है। मेरे पास इनके ऑलरेडी तीन, दो से तीन पैलेट ऑलरेडी मेरे पास इनके हैं और बहुत ही ज़्यादा ईजी टू do blend है। और अब आ चुकी हूँ मैं अपने फेवरेट पार्ट यानी परफ्यूम की काउंटर पे। Um, यहाँ पे मैं क्याली को और वैलेंटिनो को लेके थोड़ी सी कंफ्यूज थी, समझ नहीं आ रहा था कौन सा बाय करूँ कौन सा बाय ना करूँ। Gucci, Chanel, Kayali, Y S L, Armani already मेरे पास थे ही। काफ़ी सोच विचार के बाद, अच्छे खासे परफ्यूम को टेस्ट करने के बाद मैंने डिसाइड किया कि वैलेंटिनो का परफ्यूम मैं बाय करूँ और अपनी कलेक्शन के अंदर इजाफ़ा करूँ। और अगर आपने मेरे चैनल को लाइक नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जाएं मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और प्लीज़ बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और आप मेरी वीडियोस को और आप मेरे वीलॉग्स को ज़्यादा से ज़्यादा इंजॉय करते रहें। यहाँ पे मैं वैलेंटिनो का परफ्यूम बाय कर चुकी हूँ और उसके बाद पेमेंट करने के बाद अब मैं जा रही हूँ स्टोर से बाहर। लेकिन कहीं मत जाइए, रुकिए ज़रा, अभी shopping तो बिल्कुल भी ख़त्म नहीं हुई। हार्टलैंड के बाद अब यहाँ पे मैं आ चुकी हूँ स्केयर वन के अंदर, हस्बैंड का और ज़्यादा खर्चा करवाने के लिए। सबसे पहले मैं गई lasenza के अंदर, अच्छी कलेक्शन थी। I am not a Victoria Secret person और love year rose person, I am a La Senza girl. तो यहाँ पे आप lasenza की कलेक्शन को इंजॉय करें और उसके बाद मैं चली गई हूँ ज़ारा पे। हस्बैंड को सिर्फ यही कह के गई थी कि विंडो shopping करने के लिए जा रही हूँ, लेकिन अंदर जाते ही जी मैं देखती हूँ ज़ारा की कलेक्शन, तो मेरे तो हालात भी बदल गए और साथ ही साथ जज्बात ही बदल गए। लुक एट द कलेक्शन, बहुत ही ज़्यादा वाव और क्लासी थी। इनकी जीन्स, इनके शॉर्ट ड्रेसेस और इनके हाई बूट्स um, बहुत ही मुझे ज़बरदस्त किस्म के लग रहे थे। और इनका मटेरियल भी काफ़ी अच्छा खासा सॉफ्ट था कि लाइक आप किसी भी इसको कैजुअल भी पहन सकते हो, किसी पार्टी में भी आराम से इजीली इसको पहन सकते हो। आ, बहुत ही अच्छी ज़बरदस्त कलेक्शन थी। और यहाँ पे इनकी इसकी आने वाली है ज्वेलरी की कलेक्शन, बहुत ही डिफरेंट और हटके स्टाइल से comparison to the other store, क्योंकि मैं दूसरे स्टोरों में भी काफ़ी फिर चुकी थी। और यहाँ पे आ जाती है इनकी इस शूज़ की कलेक्शन और बैग की कलेक्शन। और ये सब शूज़ मुझे इतने पसंद आ रहे थे ना, जिनको नहीं पता कि like I am a big fan of shoes. मुझे शूज़ों की कलेक्शन करना इतना पसंद है ना, जितने भी जूते हों मेरे पास कम है। लेकिन इन चार जूतों में से सिर्फ मैंने एक ही जूता लिया, क्योंकि बाकी तीन जूतों की बहुत ही ज़्यादा हाई हील्स थी और अब मैं हाई हील्स तो बिल्कुल नहीं पहन सकती। Normal to medium heel I can wear it easily. यहाँ से मैंने वन पेयर ऑफ शूज़ को पिक किया, कुछ लूज़ पैंट्स को किया और कुछ टॉप को पिक करने के बाद अब मैंने कर ली हस्बैंड को कॉल और उनको कहा कि जनाब आ जाओ अंदर, पे करने की बारी आ गई है।
अच्छा, मैं अपने हस्बैंड के साथ shopping को बहुत ज़्यादा इंजॉय करती हूँ। आप भी मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि आप लोग shopping को अपने इंजॉय करते हैं हस्बैंड के साथ कि बगैर हस्बैंड के इंजॉय करते हैं। काफ़ी shopping करने के बाद यहाँ पे हो चुकी थी हम लोगों की शुगर लो और यहाँ पे हम लोगों ने बाय की मैंगो स्मूदी और उसके बाद हम लोगों ने मॉल को अलविदा कह दिया और खाना खाने के लिए हम लोग निकल पड़े। रेस्टोरेंट का नाम था देसी रोड जो कि ब्रैम्पटन में था। एपिटाइज़र और डिज़र्ट बहुत ही मज़े के थे। यहाँ पे आप ज़रा चेक करें एपिटाइज़र की वाइब्स। अच्छा जी, यहाँ पे मेरा वीलॉग होता है ख़त्म। स्टे ट्यून्ड रहेगा मोर वीलॉग्स के लिए। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें। इंशाल्लाह बहुत ही जल्द मुलाकात होगी नए वीलॉग के साथ। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।